Hello friends, this is a civil engineer मुकेश शार मैं आपका तहदल से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल Learning Civil Technology में आज के वीडियो में हम लोग बहुत ही important topic पर बात करने वाले हैं अपने अकसर सुना होगा structural drawing को study करते वक्त LD के बारे में यानि कि development length के बारे में main सबसे important चीज यही है कि cutting length कैसे निकालते हैं यह कि जब calculate करेंगे हम लोग development length वो चीज और cutting length में अंतर आजाता है तो कितना अंतर आएगा, क्यूं अंतर आएगा, यह सब चीज हम लोग इसमें discuss करने वाले हैं इसके लिए वीडियो में अंतर जरू बने रहिएगा अपका छोड़ा से छोड़ा point जो है वो यहाँ पे clear होने वाला है तो देर नहीं करते हुए आज का वीडियो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहाँ पे कि development length क्या होता है तेक है, generally जो देखते हो अब site पे drawing तो यह देखो यह column रहती है, column में site से आके क्या होता है कि beam superimpose होता है beam क्या करता है, मतलब load जो transfer होती है उसका path क्या है generally देखोगे, जो सबसे पहला load आता है, वो किस पे आता है, वो slab पे आता है यानि कि slab, अब slab अपना load किस के उपर transfer करता है, beam के उपर transfer करता है ठीक है, beam जोकी यह beam है मेरा यह beam है ठीक है अब beam अब वो load ले के किस पे transfer करेगा? वो करेगा इस Column पे यह जो Column आप देख रहे हों मैं यह Column पे transfer कर देता है, तो beam transfer करता है Column पे ठीक है, क्यालो timeline अब क्योंपना load किस पे transfer करता है, Faccutting पे फुटिंग पे यानि कि जो foundation हम लोग नीचे बनाते हैं उस पे अब foundation किस पर अपना load transfer करता है वो कर देता है अर्थ पे ठीक है नीचे जो अर्थ है हमारा उस पर उस load को transfer कर देता है तो इस load को transfer करने का जी यह mechanism है न यह con kit का सिप अकेला नहीं रहता है क्योंकि जो हम लोग घर बनाएंगे यह column beam सब बनाएंगे यह सिर्फ हम लोग con kit से बनाते हैं क्या नहीं कभी भी नहीं con kit के अंदर में हम लोग क्या करते हैं कि steel को provide करते हैं con kit क्या है न कि compression में भले ही strong है लेकिन con kit tension में strong नहीं होता है इसलिए उस tension को provide करने के लिए हम लोग con kit के अंदर में steel provide करते हैं तो देखना beam का जो हम लोग सरिया डालते हैं ऐसे सीधा आके जरूर वो column के अंदर में इसे गुसता है ठीक है ऐसे गुसता है क्यों गुसता है क्योंकि column के साथ beam को हम लोग बांधते हैं जोडते हैं हम लोग अगर बंबू का भी घर बनाते हैं तो चार पिलर हम लोग ऐसे लगाएंगे उसके बाद उपर में जो हम लोग beam की तरह बांदेंगे न उसको हम लोग क्या करेंगे जो खरा खरा column में इसको साथ बांधते हैं नहीं बांदेंगे तो गिर जाएगा भाई समझ मैं है ना गिर जाएगा इसलिए ये column के साथ हम लोग इस beam को बांधते हैं तो सिप concrete से भी ये बन जाएगा लेकिन ज़्यादा दिन चलेगा नहीं क्योंकि ये tension में मजबूत नहीं है तो tension प्रवाइट करने के लिए हम लोग कोई steel अंदर प्रवाइट करते हैं तो जब concrete से concrete जुरा हुआ है तो जैसे ही यहाँ पे column का steel जा रहा होगा उसी steel के साथ हमारा जो beam का जो लोगा है ना वो भी जाके यहाँ पे बंदेगा ठीक है जैसे हम लोग रसी से बानते है ना उसी तरीके से हम लोग ये लोगा के साथ इस लोगा को अंदर गुसा के बान देते हैं main function यही है यही मेरा LD होता है समझ में आ गया LD मतलब यही है अब सबसे पहला है कि इस ड्राइं में मेरा LD कौन सा है क्योंकि हम लोगा तो यहां से लेके पूरा यहां तक डाले है कि सारा LD है नहीं कभी नहीं LD क्या होता है column का यह face से यह तो मेरा beam था ना यहां से लेके यहां तक पूरा beam था LD काहलाता है तो what is LD आपका clear हो गया ठीक है यानि कि development length clear हो गया अब इसका function क्या है देखो अब इस beam के उपर जो भी मेरा load आ रहा था आचान भासा में समझाए तो load technical भासा में समझोगे तो stress बोल सकते हो इसको ठीक है एक type से तो देखो जो भी इस beam के उपर मेरा load आ रहा है stress आ रहा है, moment आ रहा है कुछ भी आ रहा है अब उस सबसे पहले किस पे गिरेगा इस concrete पे उपर मेरा concrete है concrete के उपर, concrete transfer करता है मेरे loha के उपर में, ठीक है क्योंकि tension तो यही लेगा, steely मेरा लेने वाला है concrete नहीं लेने वाला है concrete compression ले लेगा, लेकर tension नहीं लेने वाला है तो जैसे ही मेरा यह steel पे यह loha, यह load आएगा, यह stress आएगा यह क्या होगा, इस loha के सरीए ऐसे ऐसे जाकर, वो क्या होगा कि column में मेरा transfer होगा ठीक है, column में मेरा transfer होता है तो सबसे बड़ा function क्या है यह stress को stress को transfer करता है from reinforcement to concrete ठीक है, देखिए stress इसके थूँ आया loha के थूँ आया, और जाके यह column के जो concrete था ना, उसमें transfer कर दिया loha में transfer नहीं किया है loha में transfer कौन करता है, जब हम लोग lab provide करता है, जब ही हम लोग steel provide करते है न, lab, दो सरीया को जो हम लोग बानते हैं, तो उस वक्त में जो stress load provide करता है, transfer होता है एक loha से दुसरे loha में वो lab के through होता है, लेकिन development link के through, जो हम लोग stress transfer करते हैं, वो एक loha से लेके दुसरे concrete में transfer करते है यह column के, यह में तो यहाँ पर लोग बोल चकते हैं LD का function क्या होता है यह transfer करता है stress को from reinforcement, यानि कि steel आप बोल चकते हो, ठीक, reinforcement मैं अटा रहाँ, from steel to concrete उमीद करते हैं, आप कोई चीज clear हो गया है, ठीक है, अब next सवाल यहाँ पर है, function भी हम लोग यहाँ पर मज़ गया है, अब how to calculate LD, development length हम लोग यहाँ पार्ट कैसे निकालेंगे, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, एक छोटा सा यह example यहाँ पर करेंगे मालने जीए, यह मेरा column है यह बीच में beam है वापस से यह column आ गया, ठीक है यह जो beam है मेरा, यह मेरा 3 मीटर का है, ठीक है, यह भी 3 मीटर का है, और यह जो column है मेरा, यह मैं यहाँ पर मालने लेता हूँ, 600 का, ठीक है यह 600 का यह 600 mm, इसका width है, यह वाला width जो आप देख रहे हो यह width मेरा 600 है, समझ में यही अभी जरूरत है मुझे, 3 मीटर है तो इसको अगर हम mm में बदलेंगे, तो कितना जाएगा 3000 mm, ठीक है 3000 mm, 1000 से भाग दे दोगे, तो आपका 1000 से divide दे दोगे, तो आपका वो meter से mm में convert हो जाएगा, तो यहाँ पर development length आएगा, मैं एक steel पकरता हूँ चाहे top का हो, bottom का हो, कोई भी तो steel ऐसे provide करेंगे हम लोग, यह सीधा जाएगा, यहाँ पर LD जाएगा, यहाँ पर LD जाएगा तो इसमें LD मेरा कौन सा है, यह column phase से, मतलब यहाँ से लेके, यह और यह, और इधर भी देखेंगे तो यह और यह, total जा रहा है आसान रहता है, समझना, LD अगर हम लोग निकालेंगे, यानि कि development लोग निकालेंगे, तो अब लोग देखना, आपके structural drawing में, यह दे दिया रहता है कि आपको कितना देना है LD अगर आपको जानना है कि LD आप खुद से calculate कैसे करोगे formula के help से, IS code के अनुसार, 456 की मदद से तो मेरा यह वाला वीडियो आप जाकर जरूँ देखिए इसमें मैंने calculate करके, आपको design media के help से, आपको दिखाया है यह IS code के help से, आप कैसे खुद design करोगे अपने LD को तो generally आपके structural drawing में, यह LD दे दिया रहता है और यह depend करता है किसके उपर grade of steel के उपर grade of steel के उपर और grade of concrete के उपर आपका जो आपका जो structural drawing रहेगा ना उसमें देखिएगा दिया रहेगा कि grade of, एक side में आपका grade of steel दिया रहता है, जैसे F.E. 415 या F.E. 500 या F.E. 500D ऐसे आपका grade of steel दिया रहेगा, और उपर में देखिएगा, यहाँ पर लिखा रहेगा, M30 M40 M50, और यहाँ पर respect में आपको दिया रहेगा जैसे यहाँ पर 36D 40D 45D F.E. 500 के लिए यह अलग लग रहेगा, जैसे 40D 45D 50D, इससे आप कैसे चेक करोगे मालनीचे आपके साइट पे जो स्टील आया है वो F.E. 500 का आया है और जो grade of concrete है, वो है आपका M50 का concrete हो रहा है तो आप लोग चेक करना है, यह वाला पार्ट यानि कि आपका जो F.E. 500 का स्टील आया है आपके साइट पे, तो हम लोग को यह वाला चेक करना है, और grade of concrete कौन सा है M50, तो आपको यह वाला चेक करना है तो हमारा कौन सा आया 50D यह वाला पार्ट समझ में आ गया, इस line को देखो, और इस line को देखो जहां merge करेगा, वो आपको पकरना है तो मालनीचे हमारे यहाँ पे जो casting था वो FE 500 को लेके है और जो grade of concrete है वो M50 का है, ठीक है तो इसी सबसे यहाँ पे कितना आना चाहिए, 50D आना चाहिए तो LD है मेरा 50D अब D क्या है भी है यहाँ यहाँ पे D है मेरा dia of bar D है मेरा यहाँ पे dia of bar dia of bar in millimeter तो यहाँ पे जो हम लोग VIM में यह steel provide किये है इसका dia हम लोग यहाँ पे माल लेते है 16 mm का, से 16 mm तो चलिए हम लोग यह dia है इसका 16 mm का, चलिए इसको put करते है, तो LD कैसे निकलेगा 50D है, तो 50 multiply, dia मेरा कितना है 16 mm, तो इसको आप कर दो कितना आएगा, आपका यह आगया 800 mm तो 800 mm मेरा इधर भी आएगा 800 mm मेरा इधर भी आएगा, तो total length of, यह steel मेरा कितना आने वाला है यह मैं cutting length अभी निकाल रहा हूँ total length निकाल रहा हूँ, ठिकर, cutting length भी मैं आपको बताऊंगा कैसे होगा तो total length मेरा अभी आजाएगा यह देखो, पहले तो मेरा beam है तीन मीटर का, यानि कि यह 3000 mm, वो लिक दो 3000 प्लस, दो LD आड़ होगा एक LD इधर वाला भी आड़ होगा एक LD इधर वाला भी आड़ होगा तो एक LD हमने यहाँ पे कितना निकाला 800 mm, तो 800 प्लस 800 total यह कितना आया 800, 800, 1600 यानि कि 4,600 इतना mm यानि कि जो स्टील हम लोग को लगने वाला है यह total, वो कितना लगने वाना है 4.6 मीटर का 1000 से डिवाइट काती न, ठीक है लेकिन क्या हम लोग स्टील काटेंगे वाकि में 4.6 मीटर का, नहीं समझ में आ गया, नहीं काटेंगे हम लोग को कम काटना है 4,600 mm से कम का काटेगा क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर स्टील जो है इसे बेंड हुआ है अगर बेंड होगा, इसका मतलब क्या है स्टील वहाँ पर इसे बेंड होने वाला है इसलिए आपके स्टील कम ही काटेंगे कम काटके जब मोरेंगे ना तो वह आटोमेटिक यहाँ पर बड़ा हो जाएगा समझ में आ गया और एक चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान देना है देखिए, LD मेरा 800 था और कॉलम का वीद मेरा 600 है तो अव्यस्सी बात है मेरा यहाँ पर यहाँ पर यह टोटल 800 था पुरा गूसेगा नहीं कि मैक्सिमम कितना जा सकता है 600 ही जा सकता है कॉलम फेस से और 600 में भी यहाँ से कवर माइनस होने वाला है समझ में आ रहा है कवर माइनस होगा तो तो और कम होगा इसका मतलब है कि बेंट तो जरूर आने वाला है यह शियर हो गया अब माल लिजे यहाँ पर LD मेरा कम आता 300 ही एमें माता कम डाय का है स्टील यहाँ पर माल लिजे तामपल के लिए समझ लिए आर्ट का स्टील होता तो भी यहाँ पर माल लिजे डिवल्लप्मेंट लेंद कम ही आया है जो कि 600 के अंदर में 400 है तो सीधा ही हम लोग कर देंगे तब मेरा वही मेरा क्या होगा क्रटिंग लेंद भी हो जाएगा मतलब तीन मीटर इधर तीन सो इधर तीन सो क्योंकि देखो तो चलिए अब cutting length हम लोग निकालता है cutting length cutting length कितना निकलेगा तो देखो total length मेरा कितना निकला था 4600 ला 4500 हो तो रखेंगे इसमें हम लोग minus करेंगे दो band एक band इधर आ रहा है और एक band इधर आ रहा है ठेक है तो दो बेंट हम लोग यहाँ पर माइनस करेंगे और एक एक बेंट के लिए कितना करेंगे यह बेंट कितना का है यह बेंट देखिए 90 डिग्री का है तो एक 90 डिग्री के लिए 2D होता है 2D 2D ठीक है 2D D की है मेरा die of bar है तो यह हो गया number of bend जो की है एक दो और 2D formula को यहाँ बैठा रहे है 2 और die का जगा कितना आएगा 16 यह जो लोहा है मेरा कितना का है 16 का है तो 16 बैठा दो अब चली calculate करते हैं तो यह आ जाता है आपका 4600 ऐसी रहेगा यह कितना आएगा 16 दूना 32 32 दूना 64 यह मा गया आपका 4536 mm तो हम लोगो इतना mm का काटना होगा तो इतना mm का काट होगे न और इसको जाकर यहाँ पर जब bend करोगे तो automatic वो आपका 4600 mm का बन जाएगा समझ में आ गया उमीद करते हैं आपको clear हुआ है clear हो गया आप एक चीज यहाँ पर हम लोग चली समझते हैं आपको shape भी दिखाना परता है बहुत बार कि यह जो shape है ना shape में इसका measurement कितना आएगा तो जो measurement यहाँ पर आने वाला है वो match करेग यह 4600 से यह तो cutting length हो गया यह cutting length आप दे दीजिए आपको जो फिटर रहेगा ना फिटर को दो चीज देना परता है एक तो आपको माल लीजिए यहां से लेके यह तक यहां से यहां तक beam था मेरा तो यह मेरा कितना था 30000 mm यानि कि 3 mok था अब यहां से लेके यहां तक यह कितना है total है 800 क्योंकि यह lay demand х तो यह total है 800 लेकिन हम लोग को यह नहीं पता है कि यह part कितना है और यह part कितना है तो यह कैसे निकालेंगे यहाँ पर आते हैं इसके लिए तो column का width मेरा कितना था total यह total width है मेरा 600 total width मेरा कितना है column का 600 यहाँ पर मैं लिखता हूँ column width है मेरा total 600 ठीक है तो जब हम लोग यहाँ पर steel को बैठाएंगे तो यह total तो यहाँ तक नहीं न जाएगा सबसे पहले इस 600 में से एक हम लोग क्या करते हैं cover को minus करते हैं तो 600 में से एक हम लोग cover minus कियें तो column में यह cover minus कितना होगा 40 mm का ठीक है 40 mm का minus करेंगे उसके बाद हम लोग को यहाँ पर less करना है आपको safe side में रहने के लिए एक stir up का डाया भी less करेंगे ठीक है वो हमारा मानलीज़ 8 mm का है तो 8 mm भी less करेंगे देखिए जेनरली होना नहीं चाहिए अगर आप एकदम perfect precisely करोगे न तो यह less करने की जुरुवत नहीं होती है लेकिन आप feature हो तो जो safe side में रहने के लिए करता है ठीक है आप यह नहीं भी करोगे तो वो अटेगा समझ में आ गया यहां से जो cover था 40 mm का कॉलम के लिए उस पर provide किये है समझ में आ गया उस पर provide किये है तो क्या होता है हमारा जो steer up है कॉलम का वो तो इसके बाहर लगा होगा जब beam का लोहा आएगा न तो वो इसी line में नीचे उतरेगा तो हो सकता है कभी न कि इसे धक्का खा जाए जहां पर यह steel आ रहा हो वहीं पर यह रहे मतलब अगर हम section में इसको दिखा है top भी उसका column का मतलब मालनीजे यह column है यह हाँ और जब beam का steel आ रहा है तो हो सकता है इसे टकर आ जाए हो सकता है ना इसलिए हम लोग क्या करते है save side में रहने के लिए एक और हम लोग क्या करते है dia minus करते है और इसको थोड़ा आगे पीछे करते है ताकि वो bad जाए उसमें तो एक stirrup का dia भी हम लोग यहाँ पर less करते है बहुत कोई क्या करते है ना जो vertical bar का loha है ना वो भी less करता है तो आप लोग देख लिजेगा अच्छा रहेगा जब आप लोग यहाँ पर जो vertical bar का dia है ना वो less कीजिए तो मालने यह column में यहाँ पर मेरा 12 mm का loha है ठीक है 12 mm का loha है या 16 mm का loha है मैं मालने लिता हूँ कि column phase से मेरा यह वाला length कितना होगा यह 544 होगा 544 इधर भी और इधर भी तो balance कितना बचा total था मेरा यहाँ पर कितना 800 तो 800 में से अगर हम लोग यहाँ पर minus करेंगे 544 तो बचा मेरा 256 तो यह वाला जो part है ना 256 होगा 256 256 यह दोनों को add किजिए आपका देखिएगा 800 आ जाएगा जो development length में था तो shape आपको जब बना के देना होगा तो इस तरीके से आपको बना के देना होगा और यह fulfill करेगा total length जो कि हमारा 4.600 होथा लेकिन जब आप cutting length दोगे तो आपको bend को जो है ना लेस कर देना परेगा आपको यह बताना परेगा यह दो चीज हम लोगो binder को barbender को देना होता है जब आप BBS बनाते हो yes BBS यहन कि barbending schedule समझ मैं आगा है BBS के उपर मैंने बहुत सारा वीडियो बना के दखा है अगर आप लोगो जाकर देखना है तो आप उसको जाकर एक बार जरूर देखिएगा तो आप लोग बहुत कुछ सीखोगे वहाँ से उमीद करते हैं इस वीडियो में आपको सभी चीच clear हुआ है कोई भी doubt, कोई भी परिशानी रही नहीं होगी BBS के उपर मेरे एक playlist बना हुआ है जिसमें बहुत सार मैंने column, beam, slab बहुत कुछ मैंने वहाँ पर बना-बना के दिखाया है बहुत कुछ आप लोग सीखोगे, बहुत कुछ जानोगे steer का BBS हो गया, theoretically या autocar में कैसे निकालते हैं सब चीज मैंने बताया है आप जाकर वहाँ से एक बार ज़रूद सीखिएगा उसको देखकर इसी वीडियो को description में आपको link मिल जाएगा आप मुझसे telegram, insta, whatsapp पे जूनना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को description में जाएए मैंने सारे link provide कर दिया है आप social media पे मुझसे जूल भी सकते हैं आज के लिए इतना ही है मिलते हैं next video में new topic के साथ तब तक कि लिप आए, टाटा, जाहें